डियर स्टूडेंट्स, आज की क्लास में हम Possessive Case की एक्सरसाइज पढ़ेंगे। आ, पहले हम लोग पढ़ चुके हैं आपका Possessive Case, डिटेल में उसका अध्ययन कर चुके हैं। सत्रह अठारह तरह की छोटी मोटी चीज़ें हैं। एपिस्ट्रोफी एस लगकर बनता है, हिसिंग साउंड आ जाए तो केवल एपिस्ट्रोफी लगाते हैं। प्रॉपर नाउन के में हिसिंग साउंड का नियम लागू नहीं होता। प्रॉपर नाउन हिसिंग साउंड होते हुए भी एपिस्ट्रोफी एस और बिना एपिस्ट्रोफी एस दोनों के लिए प्रयोग हो सकता है। सजीव का बनता है, निर्जीव का नहीं बनता, लेकिन उसमें पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स का बन जाता है। पर्सनिफाइड ऑब्जेक्ट्स में बाद में हमने देखा कि अगर कोई निर्जीव के साथ सजीव का गुण भी जुड़ा है तो उसका भी Possessive Case बना देते हैं। उसकी छोटी मोटी डिटेल्स हमने पढ़ी। बस, कार, ट्रेन का बन जाता है, पॉइंट वाले ऑब्जेक्ट्स का, टाइम वेट डिस्टेंस का, इनका व्हीकल्स का Possessive Case बन जाता है, दिस एंड that, बहुत सारी चीज़ें माइन्यूट डिटेल्स हमारे सामने आई और उसका हम अध्ययन करते आए। जॉइंट पोजीशन कैसा होगा, अ फ्रेंड ऑफ माइंड का मतलब मेरे दोस्तों में से एक दोस्त, बट आप ये नहीं कह सकते अ वाइफ ऑफ माइंड मेरी पत्नियों में से एक पत्नी, क्योंकि वो इलीगल हो जाएगा, वो यूनिक रिलेशनशिप में संभव नहीं है। जॉइंट पोजीशन कैसे देखा, छोटा मोटा इन पे हैं। फिर अगर मान लीजिए एपिस्ट्रोफी एस के साथ Possessive Case का प्रयोग हुआ है तो फिर कई बार जैसे फ्रेजेस या रिलेटिव क्लोज आ जाते हैं तो उसमें कैसी परिस्थिति बनती है, हु या विच से जुड़ा हुआ हमें देखना होता है कि किस शब्द के लिए हु या विच वो आया है, तो हम Possessive Case सूटेबिलिटी के हिसाब से प्रयोग करेंगे। अगर हमें उसको रिमूव करना पड़े तो उसको भी कर देंगे, उसको ऐड करना पड़े तो भी कर देंगे। तो दोनों तरह की परिस्थिति है। फिर किसी का घर हो उसका भी Possessive Case नहीं बनाएंगे, जैसे कहीं विजिट करने की जो जगह हो, चर्च हो, स्कूल हो, तो वहाँ पे हम बेसिकली क्या है, आ, केवल एपिस्ट्रोफी का प्रयोग करेंगे। Possessive Case का प्रयोग हम सॉरी उसका एस का सॉरी उस पर आगे नाउन नहीं लगाएंगे। फिर कंपैरेटिव सेंटेंसेस की बात आई कि कंपैरेटिव सेंटेंसेस में क्या होता है, अगर Possessive Case की तुलना की गई है तो एज और देन के बाद केवल और केवल Possessive Case का प्रयोग करेंगे, नाउन का प्रयोग हम नहीं करेंगे। ये बहुत सिंपल कुछ चीज़ें हमने पढ़ी, उसकी डिटेल्ड स्टडी फिर प्रोनाउन में आएगी। तो अगर उसमें कहीं थोड़ा बहुत रह जाता है प्रॉब्लम तो हम उसको ठीक कर लेते हैं। फिर हमने कहा कि somebody else, anybody else, one और बडी वाले जो हैं जो हैं उनके साथ अगर एल्स लग के बनता है तो Possessive Case एल्स पे बनाते हैं, ना कि समबडी पे, एनीबडी पे। समथिंग, नोबडी, नथिंग और एनीथिंग का बनता नहीं क्योंकि वस्तुएं हैं, तो वहाँ पे नाउन ऑफ नाउन का ही प्रयोग करेंगे। अगर एडजेक्टिव से पहले द लगाकर अगर कोई कलेक्टिव नाउन बनाया गया है, कलेक्टिव नाउन का प्रयोग किया गया है, तो उसका Possessive Case नहीं बनाते। ये छोटी मोटी चीज़ें हमने पढ़ी, ये पूरा आपका लेखा जोखा है, उसके आधार पे क्वेश्चन हम सॉल्व करेंगे। तो पहला क्वेश्चन आपके सामने आ रहा है।
The armchair's light and durable cast iron frame. Armchair के फ्रेम की बात हो रही है। ये जो बीच के शब्द हैं ये एडजेक्टिव हैं किसके लिए? फ्रेम के लिए। तो मेन तो फ्रेम ही है। तो एक चीज याद रखिएगा, possessive case plus noun के बीच में आर्टिकल, एडवर्ब, एडजेक्टिव और नाउन, तीन चीजें, क्योंकि जहां पे नाउन होगी वहां पे एडजेक्टिव भी हो सकता है, और जहां पे एडजेक्टिव वहां पे कोई एडवर्ब भी हो सकती है। या तो अकेली नाउन होगी, या एडजेक्टिव प्लस नाउन होगा, adverb plus adjective plus noun होगा। और इधर क्या है, कोई नाउन होगी एपोस्ट्रोफी एस में, इसके प्लस में। चूंकि जहां पे कोई नाउन आता है, एडजेक्टिव प्लस नाउन आता है, एडवर्ब प्लस नाउन आता है, उनके आर्टिकल भी आ सकता है, लेकिन possessive case plus noun के बीच में आर्टिकल का प्रयोग होता नहीं, डिस्कस किया था, क्योंकि ये भी डिटर्मिनर है, तो डिटर्मिनर और आर्टिकल भी डिटर्मिनर होता है, तो एक डिटर्मिनर को हम एक ही बार यूज कर सकते हैं। तो जब हम possessive case से ऑफ का प्रयोग करेंगे तो ये वाले जो पार्ट हैं, एडजेक्टिव एडवर्ब जो नाउन से जुड़े हुए हैं, वो सारे के सारे एक साथ इधर आते हैं। तो जब आप इसको पहले का आंसर करेंगे तो आप इस तरीके से करेंगे, the light and durable cast iron frame of the armchair, इस तरीके से हम इसका प्रयोग करेंगे। तो पार्ट ए में एरर है, ये वाला जो है आपका, इसमें एरर है। दूसरे में they found the furniture's wood, फिर ए में है फर्नीचर की वुड, सो हम यूज करेंगे the wood of the furniture, the wood of the furniture. मैं क्विकली करवा रहा हूं क्योंकि ज्यादा इसमें समय व्यतीत करने की जरूरत नहीं है, कॉमन सेंस है। नाउन ऑफ नाउन का प्रयोग करेंगे, निर्जीव निर्जीव का possessive case हम नहीं बनाते। इस तरह की क्वेश्चन, दोनों तरह के क्वेश्चंस एक ही कैटेगरी के हैं, एग्जाम में आ चुके हैं। The knights of order always sacrifice their lives for goodness sake. ये हिसिंग साउंड वाले से आया है, गुडनेस में डबल एस आ गया एंड में, यानी हिसिंग साउंड है। हिसिंग साउंड है तो केवल एपोस्ट्रोफी का प्रयोग करेंगे, इस एस को रिमूव कर देंगे। पार्ट सी में एरर है तो आप इसको सिर्फ ऐसे लिखेंगे, गुडनेस सेक, एपोस्ट्रोफी सेक, आप एस का प्रयोग इसके साथ नहीं करेंगे।
The school teachers across the country announced a month's holiday. अब देखिए अ मंथ है, एक महीना, तो अ मंथ है तो यहाँ पे singular आएगा, singular तो हिसिंग साउंड नहीं होगी, तो एपोस्ट्रोफी एस ऐसे लगना चाहिए। तो ये जो एपोस्ट्रोफी है ये एस से पहले लगाइए, उससे करेक्ट हो जाएगा। यही एरर है बस इसमें, इतनी बारीक एरर भी कई बार पूछ लेते हैं। मजे की बात, पंक्चुएशन से संबंधित एरर किसी भी एग्जाम में नहीं पूछी जाती, पंक्चुएशन से संबंधित एरर्स नहीं पूछी जाती, लेकिन एपोस्ट्रोफी एकमात्र अपवाद है, चूंकि ये डिटर्मिनर भी बनाता है, इसलिए इस पे आधारित क्वेश्चंस लगातार एग्जाम्स में पूछे जाते हैं। बहुत से बच्चे कहते हैं सर ये भी तो पंक्चुएशन के तहत आता है। मैं मानता हूं आपकी बात कि पंक्चुएशन के तहत आता है, लेकिन ये साथ में नाउन के साथ मिलके डिटर्मिनर के रूप में भी आता है। चूंकि डिटर्मिनर्स पे क्वेश्चन पूछे जाते हैं एग्जाम्स में, इसलिए इस पे भी क्वेश्चन पूछे जाते हैं। द रीसेंट गवर्नमेंट डिसीजन, तो अभी देख तो रिसेंट जो है वो डिसीजन के लिए है। So the government's recent decision हम बोलेंगे, द गवर्नमेंट्स रीसेंट डिसीजन, इस तरीके से हम इसका प्रयोग करेंगे। तो यहाँ पे गवर्नमेंट्स डिसीजन है, गवर्नमेंट डिसीजन भी हो सकता है, लेकिन रिसेंट एटलीस्ट जो है वो इसके पहले आएगा। गवर्नमेंट तो या तो होगी आपकी the, the current government, existing government, recent नहीं होती, हालिया नहीं होती। There should be a provision for children's playground. अब देखिए चिल्ड्रन चूंकि अपने आप में चाइल्ड का प्लूरल चिल्ड्रन होता है, चाइल्ड का प्लूरल चिल्ड्रन होता है, ये ध्यान रखिएगा। बहुत से लोग बहुवचन बना देते हैं चिल्ड्रंस, विच इज रॉन्ग। तो चिल्ड्रन का जब अगर आपका possessive case बनाता है तो आप लिखेंगे चिल्ड्रन प्लेग्राउंड, तो एपोस्ट्रोफी एस इस तरीके से आपका लगेगा इसमें, इसका आपको ध्यान रखना है। उसके बाद सेवंथ है, she prefers to visit uncle's place. So she prefers to visit her uncle's. किसी के घर जब यात्रा पे विजिट पे जाते हैं तो आप एपोस्ट्रोफी एस का ही प्रयोग करेंगे, घर का, शॉप का इत्यादि का प्रयोग हम नहीं करेंगे, ये हम पहले ही कर चुके हैं। तो यहाँ पे हम इसको प्लेस को हटा देंगे। Why don't you have a look at the chart to know about the train's arrival time? Why don't you look at the chart to know the train's arrival? अब देखिए अराइवल जो है उसमें टाइम होता ही है, तो टाइम को यहाँ से रिमूव करेंगे, या फिर हम क्या बोलेंगे the time of train's arrival, या हम यूज करेंगे the time of train's arrival. हम इस तरीके से इसका प्रयोग करेंगे। द ट्रेन्स अराइवल टाइम नहीं है, the time of trains arrival. तो इस तरीके के एक्सप्रेशन का हम प्रयोग करेंगे, ये करेक्ट एक्सप्रेशन होगा। पार्ट बी में एरर है। अगला है नाइन्थ, द जज हैज टेकन रेक्यूज। रेक्यूज का मतलब होता है कि आप केस की सुनवाई नहीं करना चाहते क्योंकि उसमें किसी नॉन पे केस चल रहा है और वहाँ पे हितों पे टकराव हो सकता है। हितों के टकराव को रोकने के लिए आप चाहते हैं कि इस केस से मैं हट जाऊं, तो इसलिए आप क्या कहते हैं, रेक्यूज ले लेते हैं। और किसके लिए, फॉर जस्टिस सेक। अब चूंकि जस्टिस शब्द ऐसा है जिसमें हिसिंग साउंड है, इसलिए हम इस एस को यहां से रिमूव कर देंगे, for justice sake. Hissing sound का प्रिंसिपल लगा है, ये ध्यान रखिएगा। तो केवल हम ऐसे लिखते हैं for justice sake. The entire team decided to meet at one of the colleagues' house. This is quite interesting. इसको मुझे थोड़ा रुक के समझाना पड़ेगा। देखिए प्रोनाउन में हम पढ़ेंगे one of, any of, some of, कुछ भी हो। उसके बाद अगर नाउन आता है और अगर नाउन वो काउंटेबल है, कैसा है, तो वो हमेशा क्या आएगा, प्लूरल होगा। क्योंकि अगर आप एक छांटेंगे तो भी ज्यादा में से छांटेंगे, और अगर ज्यादा छांटेंगे तो भी ज्यादा में से छांटेंगे। तो one of, any of, some of के बाद अगर काउंटेबल नाउन आता है, that has to be plural countable. Clear? तो अब यहां पे अगर हम इस पेयर को देखें, वन ऑफ कलीग्स, तो वन ऑफ, ये जो कलीग शब्द है that has to be plural, one of the colleagues होगा या वन ऑफ कलीग्स होगा। अब यहाँ पे चूंकि कलीग जो है वो प्लूरल हो गया तो हिसिंग साउंड आ गया, हिसिंग साउंड आ गया तो एपोस्ट्रोफी इसके बाद लगेगा, one of the colleagues. House शब्द की लगाने की आवश्यकता नहीं क्योंकि घर पे आप जा रहे हैं, तो केवल इतना आएगा one of the colleagues. The entire team decided to meet one of the colleagues. I hope it is clear. One of के सिद्धांत को मैं फिर रिपीट कर रहा हूं।
One of, some of, any of के बाद अगर नाउन काउंटेबल आया है तो that has to be plural, और जब वो प्लूरल होता है तो उसमें हिसिंग साउंड आ जाता है। हिसिंग साउंड आते ही उसमें हम केवल एपिस्ट्रोफी का प्रयोग करेंगे, एस का प्रयोग हम नहीं करेंगे क्योंकि हिसिंग साउंड आ गया। हाउस शब्द का करने की वैसे आवश्यकता नहीं, क्योंकि किसी के निवास स्थान पे आप जा रहे हैं तो वहां के उसकी जरूरत नहीं है। अगला जो आपका क्वेश्चन है, the venture capitalists are to finance Amit's and Sarika's joint venture. अब हमने पहले ही पढ़ा था, अगर किसी की साझा चीज दिखानी है तो केवल बाद वाले पे Possessive Case बनेगा, पहले वाले का Possessive Case हटाना पड़ेगा। जॉइंट वेंचर साफ-साफ लिख रहा है, यानी साझी चीज है, साझी चीज है तो केवल एक ही पे Possessive Case संभव है, दूसरे पे Possessive Case संभव नहीं है। The notebook's cover was completely torn. Notebook निर्जीव, कवर निर्जीव। पार्ट ए में error, the cover of the notebook, the cover of the notebook का हम प्रयोग करेंगे श्रीमान। बहुत क्लियर है, इसमें स्पष्ट है। अगला है तुलसीदासाज द रामचरितमानस। इस पे डिटेल में हमारा डिस्कशन हुआ। चूंकि Possessive Case अपने आप में डिटर्मिनर होता है, इसलिए दूसरा डिटर्मिनर वहां पे नहीं आ सकता, तो द का प्रयोग हम नहीं करेंगे। Possessive Case प्लस नाउन के बीच में द का प्रयोग, ए एन द का प्रयोग हम नहीं करते, ऐसा नियम पढ़ते हैं। लेकिन फंडामेंटल क्या है? फंडामेंटल किसी किताब में लिखा नहीं होता, टीचर्स ही बताते हैं आपको आपके। वो ये कहते हैं कि श्रीमान कि Possessive Case प्लस नाउन के बीच आर्टिकल का प्रयोग इसलिए नहीं करते कि दोनों ही डिटर्मिनर हैं, तो एक डिटर्मिनर का प्रयोग एक बार में हम करेंगे, इसलिए दोनों का साथ प्रयोग नहीं हो सकता। They always loved Varun enjoying the company. वो किसको लव करते हैं? एंजॉय करने को, जो कंपनी करता है बुक्स की और लिटरेचर की। तो इस बात से बहुत प्रेम करते हैं कि वरुण एंजॉय करता है कंपनी इसके साथ किताबों का और लिटरेचर का। तो जब जेरंड ऑब्जेक्ट हो लव का, तो जब भी जेरंड से पहले कोई भी नाउन या प्रोनाउन आया है वो Possessive Case में होगा। किस में होगा? Possessive Case. तो हम इसको ऐसे लिखेंगे, वरुण्स एंजॉइंग। तो यहां पे हम Possessive Case का प्रयोग करेंगे। ठीक है श्रीमान, अब आगे बढ़ते हैं। The students merely asked for a 2 minutes break. अब एक तो यहां पे अ नहीं आएगा, ये रिमूव कर दीजिए। दूसरा, जैसे ही आप 2 मिनट लिखेंगे तो यहाँ पे आपको बहुवचन बनाना पड़ेगा। बहुवचन बनाएंगे तो केवल हम बाद में एपोस्ट्रोफी लगाएंगे, तो टू मिनट्स ब्रेक या तो आप ऐसे लिखेंगे, या अगर अ को रखना चाहते हैं तो आप लिखेंगे अ टू मिनट ब्रेक। जब आप टू को कंपाउंड वर्ड में शामिल कर लेंगे तो इसको बहुवचन बनाने की आवश्यकता नहीं है, तो इसको आप ऐसे यूज करेंगे। तो पार्ट बी में एरर है, इसको ठीक करेंगे आप। पहला, ये ट्रीज लीव्स वाला पहले भी आ चुका है, the leaves of the tree होगा, इसको आप लिखेंगे the leaves of the tree, इसलिए पार्ट ए में एरर है, ध्यान रखिएगा 16 में। फिर आता है 17, the project should have always been completed in a year's time. Year शब्द का है अ, टाइम वेट डिस्टेंस वाले शब्दों का possessive case बनता है तो हम लिखेंगे अ ईयर्स टाइम। बहुत कॉमन प्रॉब्लम है, कॉमन चीज है, पार्ट सी में थ्योरी में डिटेल में हमने पढ़ा। The court's verdict made even the most hardened criminals cry. The most hardened criminal cry. तो, आ, यहाँ पे नो एरर आ जाएगा क्योंकि कोर्ट्स वर्डिक्ट possessive case बनता है, एग्जाम्पल भी दिया है। The space was so scarce, space इतना कम था that they had to arrange everything in a foot's length. Time weight distance वाले शब्दों का possessive case बनता तो हम बोलेंगे a foot's length. ध्यान रखिएगा इस आर्टिकल का यहाँ पे अर्थ वन है, वन फुट्स लेंथ होगा, तो ए जो आर्टिकल है वो फुट के लिए आया ना कि लेंथ के लिए। Possessive case प्लस नाउन में इस नाउन के लिए कभी आर्टिकल का प्रयोग नहीं होगा, बाद वाले के लिए, ये ध्यान रखना अपने को। The machine's erratic behavior has surprised every engineer. Machines का बिहेवियर है, मशीन्स एरेटिक बिहेवियर, तो ए आएगा। 2 hours delay in flight was unexpected for some of the passengers traveling the day. A 2 hours delay, 2 घंटे का डिले। अब 2 आवर्स है तो यहाँ पे बहुवचन आएगा, तो या तो बोलेंगे 2 आवर्स, अगर आवर्स को हम ऐसे लिखेंगे तो बहुवचन बन गया, हिसिंग साउंड आ गया, यहाँ पे एपोस्ट्रोफी लगाएंगे तो क्या आएगा, डिले। या इसको हम लिखेंगे अ 2 आवर डिले, A 2 hour delay. इस तरीके से हम लिखेंगे, दो तरीके से लिख सकते हैं। पार्ट ए में एरर है। 22, a complaint at the nearby police station has been lodged against a relative of the victims. Victim के रिश्तेदारों में से एक रिश्तेदार के खिलाफ हुआ है, तो या तो आप लिखेंगे the relative of the victim, कोई एक रिलेटिव है, अगर आप एक पर्टिकुलर रिलेटिव है तो द लिखेंगे। अगर आप कहते हैं कि किसी रिलेटिव के, तो रिलेटिव्स में से कोई एक रिलेटिव होगा, तब ऐसी परिस्थिति में यहाँ पे हम ऐसा एक एपिस्ट्रोफी एस लगाएँगे। या तो हम लिखेंगे क्या, the relative of the victim. अब पता नहीं कोई एक रिलेटिव है तो अब आप बोलेंगे a relative of the victims, victim में ई नहीं आता, विक्टिम्स। ये आप ऐसा एक इसका ऑप्शन है, दोनों में से कोई एक ऑप्शन आप यूज करेंगे। आर्टिकल पार्ट, पार्ट सी में ये एरर है। फोर्ट्रेसेस वॉल्स, फोर्ट्रेस होते हैं छोटा जो किला होता है उसको फोर्ट्रेस कहते हैं, वॉल्स, तो इसको हम ऐसे लिखेंगे, दोनों ही निर्जीव हैं इसलिए लिखेंगे the walls of the fortress, किले की जो दीवारें हैं उसके लिए the walls of the fortress लिखेंगे। ट्वेंटी फोर्थ पार्ट ए में एरर, ट्वेंटी थर्ड में twenty fourth, we are sure that India's team, ये पहले भी आ चुका है थ्योरी में, इंडियाज टीम नहीं होगा इंडियन टीम होगा। तो जितनी भी तरह की, अ, इसमें गलतियाँ या क्वेश्चन पूछने की संभावनाएँ मैंने पूरी की पूरी इस एक्सरसाइज में इंक्लूड कर दी हैं, कई बार आप इसको देख सकते हैं। Everything at his sister's in-law marriage went wrong as the groom demanded dowry. Everything at his sister-in-law's marriage, sister-in-law की शादी में है, तो सिस्टर इन लॉ का, ब्रदर इन लॉ का जब possessive case बनाते हैं तो हम, हमें पता है कि जो एपिस्ट्रोफी लगाएँगे वो किस पे लगाएँगे, sister in law's marriage went wrong. ठीक है सरकार, as the groom demanded dowry. 26th, they could help but यहाँ पे couldn't, I'm sorry, it's a misprint, they couldn't help but laugh at the minister's son's antics. लगातार दो का possessive case हम नहीं बनाएँगे, तो यहाँ पे पार्ट सी में एरर है, तो हम लिखेंगे द एंटिक्स।
of the minister's son. इस तरीके से हम इसके आंसर को करेंगे। ये भी हम स्टडी कर चुके हैं थ्योरी में। अगला है they saw Pradeep and Raghav's wife going out for shopping in a cab. तो हमने देखा कि यहाँ पे अगर केवल बाद वाले पे एपोस्ट्रोफी है और इस और पहले वाले पे नहीं है, तो एंड से जुड़ी दो नाउन का जब इस केस में Possessive Case बना हो ऐसी स्थिति में, तो यानी दोनों की कोई साझी चीज़ है, तो प्रदीप और राघव की पत्नी एक नहीं हो सकती, इसलिए पार्ट बी में एरर होगी। तो हम इसे लिखेंगे प्रदीप्स, क्या लिखेंगे श्रीमान? Pradeep's and Raghav's wife. Pradeep की पत्नी है और राघव की पत्नी दोनों के अलग-अलग हैं, तो अलग-अलग दर्शाने के लिए हम किसका प्रयोग करेंगे? दोनों का Possessive Case बनाएंगे। तो पार्ट बी में इसको हमें इस तरह का सुधार कर देना है, जरूरी है क्वेश्चन को सही करने के लिए। ये फ्रेंड है ई आई एन डी, तो इसमें आएगा a friend of my brothers came, मेरे भाई के दोस्तों में से एक दोस्त आया। अभी पीछे एक एग्जाम्पल गया, उसी तरह का एग्जाम्पल है। तो the friend of my brother होगा तो क्या होगा, एक मेरे भाई का दोस्त था। The friend of a friend of my brothers का मतलब है मेरे भाई के दोस्तों में से एक दोस्त आया और अपनी मुझे सहायता मांगी। Twenty ninth, the book doesn't seems to be ours, it must be somebody's else. ये एरर है, हमने देखा था समबडी एल्सेज होता है, समबडी एल्सेज बुक। तो इस तरीके से ये हमने देखा कि Possessive Case का जब, जब हम, अ, समबडी एल्स, एनीबडी एल्स, इनका possessive case each other, one another का बनाते हैं, तो बाद वाला जो वर्ड है कंपाउंड वर्ड में उसका Possessive Case बनता है। Sister in law, brother in law, उसके केस में भी ऐसा ही होता है। कमांडर इन चीफ्स स्टेटमेंट, उसमें भी वैसा ही होगा। Thirtieth, nothing else is value. अब नथिंग, समथिंग, एनीथिंग का Possessive Case नहीं बनता, तो हम बोलेंगे the value of nothing else. तो इसको हम लिखेंगे the value of nothing else. अब देखिए थाउजेंड रुपीज अकेला नहीं होगा, या तो या आप लिखेंगे ए थाउजेंड रुपीज या टेन थाउजेंड रुपीज वर्थ, तो फिर करेक्ट हो जाएगा। आर्टिकल तो कम से कम आपको लगाना पड़ेगा। तो पार्ट ए में एरर है। थाउजेंड कितना, कम से कम थाउजेंड को तो डिफाइन करेंगे ना। The Supreme Court has stayed the prisoners execution whom the High Court convicted last month. अब देखिए यहाँ पे whom जो आया है वो प्रिजनर के लिए आया है, इसलिए एग्जीक्यूशन की जगह हम क्या लिखेंगे, The execution of the prisoner, उल्टा लिखना पड़ेगा इसको क्योंकि हुम जो है प्रिजनर के लिए आया है, तो रिलेटिव प्रोनाउन का नियम होता है कि रिलेटिव प्रोनाउन को जितना हो सके उसके एंटीसीडेंट के नज़दीक रखा जाना चाहिए। The execution of the prisoner, ऐसे हम लिखेंगे इसको। ये एक बार रिलेटिव प्रोनाउन में फिर से आएगा, वहां पे उसका अध्ययन करेंगे हम लोग। अगला क्वेश्चन है थर्टी थर्ड, द सिक्स हेल्थ। जब भी एडजेक्टिव से पहले द लगाकर अगर Possessive Case बना, सॉरी कलेक्टिव नाउन बनाया जा रहा है तो उसका हम नाउन होते हुए भी Possessive Case नहीं बनाएंगे, तो हम बोलेंगे the health of the sick. Part A में एरर है, जिसको आप चेक कर लीजिएगा। Thirty four, everybody's business is nobody's business, proverb है, नो एरर, डी इसमें कोई एरर नहीं है। Rupali is the mother of Reshma's who is a firebrand lady, तो क्या है, Rupali is the mother of Reshma's who is a firebrand lady. Firebrand lady है माता जी, तो इसमें हम बोलेंगे रेशमाज मदर, रेशमाज मदर, इसको इस तरीके से लिखेंगे क्योंकि यहाँ पे फायर ब्रांड लेडी रेशमा की माता जी के लिए आया है, तो Reshma's mother who is a firebrand lady. ये आपका आज की एक्सरसाइज है। इस एक्सरसाइज में हमने हर तरह का जो पॉसिबल क्वेश्चन है Possessive Case में उसका अध्ययन किया है। केवल एक तरह के क्वेश्चंस को हमने अभी नहीं लिया जो हम प्रोनाउन में लेते हैं, वो है कंपैरेटिव स्टेटमेंट्स। कंपैरेटिव में थोड़ा सा कुछ और डिटेल्स होती हैं जो मैं पर्सनल प्रोनाउन में पढ़ा देता हूँ, तो उसको आपको ध्यान से प्रोनाउन के आ, आ, जो कॉन्सेप्ट्स हैं उनमें आपको ये सब चीज़ें मिल जाएंगी। तो जितने भी टाइप के क्वेश्चंस बनते हैं, तो देखने में तो subjective case, objective case, possessive case को कोई खास तवज्जो दी नहीं जाती है नाउन की किताबों में, लेकिन इससे क्वेश्चंस बड़े गजब के बनते हैं, इसलिए इतना डिटेल में, इतना डीप में हमने इसको पढ़ाई किया है, इसका स्टडी किया है। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली क्लास में। Thank you so much, may God bless you all. नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।